A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक उन तक भी lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम ये आप लोगों को बताने वाले हैं, ये वैकेंसी निकली हुई है College of Vocational Study, University of Delhi, Triveni, Sheikh Sarai, New Delhi से। तो यहाँ पे applications applicants are invited through online for the following payment permanent non teaching post of the college. जो यहाँ पे नॉन टीचिंग जो पोजीशन है, पोस्ट है, उसके लिए यहाँ पे हायर कर रहे हैं। तो name of the post, number of post, यहाँ पे कैटेगरी दी गई है, मैक्सिमम जो एज रहेगा वो दिया हुआ है एंड पे स्केल दिया हुआ है। तो सबसे पहले जो कि है Librarian की वैकेंसी, जिसमें नंबर ऑफ वैकेंसी एक है, जो कि पीडब्ल्यूडी के लिए है, और इसमें पे स्केल जो रहेगा वो टेन के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा, लेवल टेन का। फिर यहाँ पे लास्ट में देखें लाइब्रेरी अटेंडेंस, तो यहाँ पे Library अटेंडेंस की वैकेंसी तीन है, एक अनरिजर्व के लिए है, एक ओबीसी के लिए है और एक पीडब्ल्यूडी के लिए है। इसमें भी मैक्सिमम एज जो रहेगा वो थर्टी रहेगा। अच्छा, Librarian की जो मैक्सिमम एज थी वहाँ पे मेंशन नहीं है, और इसमें जो पे स्केल मिलेगा वो वन से मिलेगा। उसके अलावा नोट में देखें, candidates fulfilling the eligibility eligibility criteria may fill the online application form available on the college website. तो यहाँ पे कॉलेज वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे जाके आप ऑनलाइन एलिजिबल मतलब इस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे कॉलेज, यहाँ पे देखिए थर्ड जो पैराग्राफ है इसमें the applicant application fees is rupees five hundred for general, OBC category and nil for S C, S T, P W D and women candidates. बाकी जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सब नील है, ओनली जनरल एंड ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये है। Payment payment should be made through online link, online link के थ्रू ही पेमेंट होगा। The fee is non non refundable, ये आपको वापस नहीं दिया जाएगा अगर आपने एक बार पेमेंट कर दिया तो। The date of submission of online form is from 24/11/2021 to 15/12/2021। तो थोड़ा लेट हो गए हैं, थोड़ा क्या बहुत लेट हो गए हैं, बट आप अगर इसके लिए एलिजिबल हैं तो आप फिल कर सकते हैं। अभी भी आपके पास दो तीन दो दिन है, मतलब आज का दिन भी काउंट करें तो तीन दिन है आपके पास। Those those in service should apply through paper channel, proper channel, जो भी इसके लिए मतलब uh, है वो एक प्रॉपर चैनल के थ्रू यहाँ पे अप्लाई करें। The candidates are instructed to carefully read the eligibility criteria along with the general instruction to be fulfil online application form. पहले आप लोग पढ़ लें, मतलब हालांकि हम सारी चीज़ें बता ही रहे हैं, बट अपने तरफ से भी आप एक बार रीड ज़रूर कर लें जो भी इनके टर्म एंड कंडीशन है, नोटिफिकेशन, इंस्ट्रक्शन, सारी चीज़ें। उसके अलावा यहाँ पे अब इसके कुछ डिटेल बता देते हैं जो कि एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले Librarian की वैकेंसी के लिए क्या मांगा गया है, मास्टर डिग्री मांगा गया है Library Science में, जिसमें आपका एटलीस्ट 55% मार्क्स होना चाहिए और आपका यहाँ पे and a consistently consistently good academic record होना चाहिए। Knowledge of computerisation of library भी आपको यहाँ पे होनी चाहिए। सेकेंड पॉइंट में qualifying in the national eligibility test conducted for the purpose of purpose by the UGC और any other agency approved by the UGC। आपको जो NET है वो आपने क्लियर होना चाहिए आपका। उसके अलावा the candidates who are और have been awarded with a PhD degree in accordance with the University Grant Commission, वो भी यहाँ पे मांगा गया है। उसके अलावा यहाँ पे काफ़ी और सारी चीज़ें मांगी गई है, जैसे कि यहाँ पे ए पॉइंट में देखें तो PhD degree मांगा गया है of the candidates awarded on a regular mode basis, evaluation of the PhD thesis by the by at least two external examiner, open PhD viva, तो ये सब एक बार आप लोग ज़रूर देख लें। डिज़ायरेबल में मांगा गया है PG diploma in library automation and networking और इक्विवेलेंट, और इसके साथ और आपको पास और भी कोई मतलब क्राइटेरिया मतलब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है तो वो भी इसमें लगा सकते हैं। अब चलते हैं जो लास्ट वाला वैकेंसी है यहाँ पे लाइब्रेरी अटेंडेंस की, उस पर क्या है इसका क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पे देखिए Library अटेंडेंस यहाँ पे टेंथ पास, टेंथ और equivalent examination from any state education board और गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन, किसी भी स्टेट बोर्ड से या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूशन से आपने पास किया हुआ हो टेंथ क्लास, और सर्टिफिकेट्स आपका पास होना चाहिए Library Science में, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस में। डिज़ायरेबल में यहाँ पे computer as a subject at secondary level और basic course in computer from any institute. तो यहाँ पे कंप्यूटर का आपके पास नॉलेज होना चाहिए। बेसिकली अगर आपके पास एक साल छः महीने का कंप्यूटर की डिग्री है तो यहाँ पे चल जाएगी। नोट में देखिए यहाँ पे कुछ नोट्स दिए हुए हैं जो आप इसको एक बार ज़रूर पढ़ें। उसके अलावा यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो थर्टी ईयर मांगा गया है, ये हमने आप पर ऊपर आपको बता दिया था। उसके अलावा यहाँ पे यहाँ पे हमने आपको अमाउंट भी बता दिया था कि अनरिजर्व ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ रुपये है, बाकी सब के लिए मतलब कोई फ़ीस नहीं लग रहा। और लास्ट डेट भी यहाँ पे आपको हमने बता दिया था पंद्रह बारह दो हज़ार इक्कीस है। तो ये पूरा डिटेल था इस फॉर्म से रिगार्डिंग। तो आशा करते हैं आपको जितनी इन्फॉर्मेशन दिया है आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।